मेरा नाम है नुराग और चलिए आज हम स्टॉक मार्केट न्यूज स्टार्ट करते हैं आज का पहला नीज है पियम मोदी ने 5G लांच किया इंडिया में जो फर्स्ट फेज में 13 सिटीज में लागू होगा जिन उंसीटोस की नाम है देली, गुरुग्राम, मुंबई, पूने, कॉलकाता, लकनव, बैंगलरू, चंडीगर, हैमदाबाद, गांधी नगर, चिन्नई, हैदराबाद, जाम नगर इस सब्टमबर मन्त के GST आकड़े आ गए हैं और आकड़े के मुताविक 1.47 लाग करोड का कलेक्शन हुआ है, जो पिछले साल के मुकाबले 26 परसंट जादा है, जो बहुत ही अच्छी बात है अमारे एकनॉमी के लिए तिसरी न्यूज है, सेवी ने कुछ चेंजेशन लाए हैं IPO के रिगार्डिंग जिसमें से है, अग IPO इसू करने वाली कंपनी को अपना की परफॉर्मिंस इंडिकेटर डिस्क्लोज करना पड़ेगा और प्राइस परसेर बेस्ट आन पास्ट फंड रेजिंग, जो उन्हों क परस्ट फंड रेजिंग में जितने प्राइस रखे गए थे, परसेर के उसको भी डिस्क्लोज करना पड़ेगा, आज की चौती न्यूज है, EMIL ग्रूप के रिगार्डिंग, जो Electronic Mart India Limited के नाम से जानी जाती है, इस कंपनी का IPO आने वाला है, जो 4th of October से 7th of October तर खुला रहे इस IPO का सेर प्राइस की बैंड वेल्यू है, 56 रूपीज टू 59 रूपीज, और इन सेरो के लिस्टिंग 14th of October को होगी, ये कंपनी आपको 1980 से काम कर रही है, और ये कंपनी 4th largest consumer deliverable and electronics retailer in India है, और ये कंपनी अपना PE multiple इनका 13 है, और इसी की सेम आप opposition या फिर इसी सेम फिल्ट की कंपनी जैसे की ये भी fashion है, जिसका PE multiple 30 है, भारती इरिजर्व बैंग ने कल के दिन 50 basis point से repo rate hike कर दिया, जो अब हमारा repo rate है 5.90%, इस साल अभी तक RBI ने 1.90% increase किया है, repo rate, हमारे RBI गोवर्नर Mr. Sankti Kanta Das ने कहा, today inflation is hovering around 7% and we accept it to remain elevated at around 6% in the second half of financial year 2022-2023. और आज की चटी news है, Oracle Corporation के related जो आप देख सकते हैं, last कुछ दिनों से लवातार गीर रही है, उसकी main वज़ा है, US Security और Exchange Commission के दुआरा गीर रिपोर्ट में ये बताया गया कि इन्हों ने एक तरीके से घूस दिया है, चार लाग करोड, चार लाग, सारी, चार लाग डॉलर का to official from a company owned by Indian Ministry of Railways in 2019, वो ये जो घूस दिया गया था, ये Union Minister Pius Gowell के tenure की समय की बात है, और सिर्फ इंडिया में ही नहीं, बाकी भी अलग कंट्रीज में घूस दिया गया है, जैसे की Turkey and UAEA जो टोटल ब्राइब का अमाउंट है, वो है US 23 मिलियन डॉलर, जो बहुत ही बड़ा अमाउंट है, आज की सत्वी नियूज है, ED के related, हमारे ED कमिशन ने OktaFX के trading bank valence को freeze कर लिया, जो 21.14 करोड था, अंडर दी Foreign Exchange Management Act, आज कल के दिन Sunsex 1.80% का तेजी दिखा गया, और Nifty 50 ने 1.64% की तेजी दिखाई, लेकिन इन सबसे तेज लिफ्टी बैंक था, जिसमें 2.61% का तेजी रहा, कल के दिन का टॉप गेनर, अडानी Green Energy था, जिसमें 12.44% का भारी बढ़ी गेन मिला, और कल के दिन का सबसे बड़ा लूजर, या फिर सबसे गिरा हुआ स्टॉप था, इंदर प्रास था, गैस लिमिटेड जू लगबग 5% फॉल हुआ, डाउस जोन्स कल के दिन 1.71% तूटाउं, इंदर को छटवी बार इंडिया का क्लिनिस सिटी का अवार्ड मिला, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हुँ, तो प्लीज लाइक करिए, सियर करिए, सबस्क्राइब करिए, आपको इन में से कोई भी टापिक पर अगर डिटियल वीडियो चाहिए, तो मुझे प्लीज कमेंट करिए, थैंक्यू,